Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पर्यावरणीय आंदोलन जो है, ठीक है, वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके हर TET EXAM में इनसे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला जो आंदोलन है वो है बिश्नोई आंदोलन, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी 1730 में, ठीक है। प्रणेता जो है वो है संत सांबोजी। स्थान जो है ये राजस्थान में ये आंदोलन हुआ था। खेजड़ी, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, खेजड़ी गांव के बिश्नोई ने जो है अपनी तीन बेटियों सहित अपने प्राणों की बलि दे दी थी इस आंदोलन में, बिश्नोई आंदोलन में, ठीक है। देखिए डियर, जो बिश्नोई है ना, ये मतलब ये भारत का एक धार्मिक संप्रदाय है, जिसके अगर हम अनुयायी की बात करें तो राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, यूपी, मध्य प्रदेश इनमें पाए जाते हैं। श्री गुरु जम्मेश्वर को जो है बिश्नोई पंथ का संस्थापक माना जाता है, जिन्हें संभोजी यानी संत संभोजी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इस संप्रदाय के संस्थापक ने अपने अनुयायियों के लिए जो है उनतीस नियम, तभी से इसका नाम पड़ा था डियर, उनतीस नियम इन्होंने दिए थे। जैसे बीस, बिश्नोई, बीस नौ, मतलब उनतीस नियम इन्होंने बताए थे ना, तो तभी से इनकी जो है इनका नाम पड़ा था बिश्नोई, यानी उनतीस जो थे नियम दिए थे। यानी बिश्नोई जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, बीस और नौ, जो उनतीस नियमों का पालन करता है, जो बिश्नोई जो लोग थे, ठीक है। तो इन्हीं के कारण इसका नाम बिश्नोई पड़ा। कहने का अभिप्राय है डियर, ये जो बिश्नोई आंदोलन है ना, ये खेजड़ी गांव के मतलब वहाँ पर जो हरे वृक्ष थे उनकी रक्षा के लिए जो अमृता देवी बिश्नोई थी उनके नेतृत्व में तीन सौ तिरसठ यानी three hundred sixty sixty three Bishnoi जो थे इन्होंने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए थे। और ये बिश्नोई जो थे ये आ, मतलब आ, विशुद्ध शाकाहारी होते थे। और बिश्नोई जो है एक जाति है, कहने का प्राय है ये जाति है, और वन और वन्य जीवों पर्यावरण संरक्षण में ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और डियर, ज़्यादातर वहाँ के जो बिश्नोई समाज के जो लोग हैं वो मोस्टली किसान जो है वहाँ पर खेती पशुपालन करते हैं, ठीक है डियर। तो ये पर्यावरण संरक्षक है, यानी ये नेचर को अपना भगवान मानते हैं, ठीक है। तो ये रक्षा करने के लिए जो है इन्होंने अपने प्राणों की आहुति दे दी थी। जो जोधपुर के राजा अभय सिंह थे ना, इन्होंने क्या किया था, उन, उनको महल बनवाना था, तो लड़कियों सॉरी लकड़ियों का इंतजाम करने के लिए इन्होंने अपने सैनिकों को भेजा जंगल काटने के लिए। तो राजस्थान के खेजरी गांव में जब वो पहुँचे तो वहाँ की जो महिलाएं थीं उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बिना जो है उन्होंने पेड़ों को बचाने के लिए वो उतर पड़ी, और फिर उनकी जो है उन्होंने उनको अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी। जो बिश्नोई समाज थे वो उन पेड़ों की पूजा करते थे, इसलिए वो उनको कट करना नहीं चाहते थे, है ना। तो ये था बिश्नोई आंदोलन जो 1730 में ये हुआ था, ठीक है।
अगला जो है वो है चिपको आंदोलन। देखिए चिपको आंदोलन जो है वो आपको अच्छी तरह से पहले देख लेना है। प्रणेता जो है चंडी प्रसाद भट्ट, सहायक जो है इनके श्री सुंदरलाल बहुगुणा, कामरेड गोविंद बारादेवी। ये 1973 में ये आंदोलन हुआ था, 1973 में। स्थान है उत्तराखंड के चमोली जिले के गोपेश्वर गांव और रैनी गांव, ठीक है। और 1987 में सम्यक जीविका पुरस्कार मिला था। सुंदरलाल बहुगुणा जो है टिहरी बांध आंदोलन के जनक भी माने जाते हैं। देखिए चिपको आंदोलन जो थे ये पर्यावरण रक्षा का आंदोलन था जो भारत के उत्तराखंड राज्य अब जो है उत्तर प्रदेश का भाग है, उसमें किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए ये आंदोलन किया था और वे राज्य के वन विभाग के ठेकेदारों द्वारा जो है वनों की कटाई का विरोध कर रहे थे और उन पर अपना कहते थे कि उन पर उनका हक है, परंपरागत अधिकार वो जता रहे थे। तो सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट इस आंदोलन के नेता थे और इस आंदोलन की सबसे उल्लेखनीय जो अगर हम विशेषता बात करें, इसमें महिलाओं की विशेष भागीदारी है और वो पेड़ों से चिपक गई थी, तो फिर इसी वजह से इस आंदोलन का नाम पड़ा था चिपको आंदोलन, ठीक है। तो इसमें यही सब था। तो आगे हम बढ़ते हैं एपिको आंदोलन। देखिए एपिको आंदोलन जो है प्रणेता है श्री पांडुरंग हेगड़े, ये याद रख लीजिएगा। स्थान है कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र। 1983 में एपिको आंदोलन ये हुआ था। नारा था बचाओ बेलेसु मत्यु बिलसु, यानी बजाओ बढ़ाओ और कान में लाओ, ठीक है, ये इनका नारा था, ठीक है। चिपको आंदोलन जो है उत्तर भारत में, अपिको आंदोलन दक्षिण भारत में, यानी जो चिपको आंदोलन था ये उत्तर भारत में तो चिपको आंदोलन के नाम से ये शुरू हुआ था और एपिको आंदोलन दक्षिण भारत में ये इस नाम से फेमस हुआ था। तो ये आंदोलन जो है ये चिपको आंदोलन की तरह ही पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाया गया ये क्रांतिकारी आंदोलन था। या अगर हम अदर वर्ड्स में कहें तो उत्तर का चिपको आंदोलन और दक्षिण में एपिको आंदोलन, ये दोनों नाम सामने उभर कर आए थे, ठीक है। 1983 में कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र में ये हुआ था और ये आंदोलन जो है वनों की रक्षा करने के लिए कर्नाटक में पांडुरंग हेगड़े के नेतृत्व में शुरू हुआ था, ठीक है डियर। इतना सब कुछ है। आगे हम बढ़ते हैं साइलेंट वैली आंदोलन सन 1973, ठीक है डियर, सन 1973। तो 1973 में ये जो है आंदोलन हुआ था, ओके। और स्थान जो है केरल के कुंज सॉरी केरल के कुंती पुंछ नदी, ठीक है, कुंदेर मुख जल विद्युत परियोजना, यहाँ पर ये केरल सरकार द्वारा जो है ये परियोजना चलाई गई थी। और साइलेंट वैली जो है या साइलेंट घाटी जो है, साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क जो है इसको घोषित किया गया था। ठीक है, यानी केरल की जो शांत घाटी है ये 89 यानी नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है, जो अपने यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत ही फेमस है। और 1980 में यहाँ कुंती पूंछ नदी पर एक परियोजना के अंतर्गत जो है 200 मेगावाट बिजली के निर्माण के लिए जो यहाँ यहाँ पर बांध का जो है प्रस्ताव रखा गया था। तो केरल सरकार जो है इस परियोजना के लिए मतलब बहुत काफ़ी इच्छुक है, लेकिन इस परियोजना के विरोध में जो वैज्ञानिक हैं, ठीक है, वो मतलब ये विरोध कर रहे हैं। वो मानते हैं कि भाई अगर ये परियोजना, ये बांध लगता है तो इससे फूलों को, पौधों को या जो प्रजाति हैं वो लुप्त हो सकती हैं। ठीक है, इस वजह से जो है ये आंदोलन हुआ था। और फिर दबाव में सरकार को 1985 में इसे जो है राष्ट्रीय आरक्षित वन घोषित करना पड़ा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नर्मदा बचाओ आंदोलन। ठीक है, तो ये जो है नर्मदा बचाओ आंदोलन, इसके प्रणेता जो है मेधा पाटेकर, सहायक है अरुंधति राय, बाबा आमटे एवं अनिल पटेल। 1983 में सॉरी 1989 में ये आंदोलन हुआ था। और नर्मदा नदी के ऊपर बनाई जा रही बहुउद्देशीय बांध परियोजना जो है, ठीक है, ये परियोजना है। ये आंदोलन जो है भारत में चल रहे पर्यावरण आंदोलन की जो है आंदोलनों की परिपक्वता का ये एक एग्जाम्पल है। इसने जो है पहली बार पर्यावरण और विकास के संघर्ष को राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का ये विषय बनाया था, जिसमें काफ़ी लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया था, जो वैज्ञानिक थे, जो गैर सरकारी संगठन थे, आम जनता थी। ठीक है डियर, तो नर्मदा नदी पर सर, सरदार सरोवर बांध परियोजना का उद्घाटन 1961 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। ठीक है, लेकिन तीन राज्यों गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में जो है यहाँ पर मतलब कोई जल वितरण नीति पर कोई सहमति नहीं जताई थी। इसी वजह से 1969 में सरकार ने नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण का गठन किया, ताकि जो जल संबंधी जो विवाद है उनका उनको हल करके जो है परियोजना का कार्य शुरू किया जाए। ठीक है डियर, तो नर्मदा पर बांधों के निर्माण के खिलाफ विरोध शुरू किया गया था, जिसे नर्मदा बचाओ आंदोलन के नाम से जाना जाता है। और इसके जो प्रणेता थे वो थे नर्म मेधा पाटेकर। ठीक है डियर, आगे हम बढ़ते हैं जंगल बचाओ आंदोलन। देखिए जंगल बचाओ आंदोलन जो है डियर, ये 1980 में बिहार से हुई थी इस आंदोलन की शुरुआत, ठीक है। या बाद में ये आंदोलन जो है झारखंड और उड़ीसा तक ये फैल गया था। 1980 में सरकार ने बिहार के जंगलों को मूल्यवान सागौन के पेड़ों के जंगल में बदलने की यहाँ पर योजना इन्होंने पेश की थी और इसी योजना के विरुद्ध बिहार के सभी आदिवासी जो कबीले एकजुट हुए थे और उन्होंने अपने जंगलों को बचाने के लिए आंदोलन चलाया। इसे जंगल आंदोलन के नाम से इसको जाना जाता है। और कई पर्यावरणविद जो है इस आंदोलन को राजनैतिक लालच का खेल और लोकल लोकलू भावनाद यानी लोकलू भावनाद ये कहते हैं, ठीक है। तो वर्तमान में मतलब झारखंड ये उड़ीसा तक फैल गया था ये आंदोलन। साल के वृक्ष की जगह सागौन के पेड़ ये कहते थे कि ये लगाएंगे, ठीक है। जल पुरुष के नाम से जो विख्यात है वो है राजेंद्र सिंह। मिट्टी बचाओ आंदोलन इनके प्रणेता माने जाते हैं बाबा आमटे। होशंगाबाद मध्य प्रदेश में आंदोलन हुआ था। गंगा मुक्ति आंदोलन इनके प्रणेता है अनिल प्रकाश और भागलपुर बिहार में आंदोलन हुआ था। मुंबई बचाओ आंदोलन मुंबई समिति के द्वारा ये मुंबई महाराष्ट्र में जो है ये आंदोलन हुआ था। और पानी रोको आंदोलन राजेंद्र सिंह इनके प्रणेता माने जाते हैं जो राजस्थान में हुआ था, ठीक है डियर। तो इतना सारा मैंने आपको बताया है जो पर्यावरणीय आंदोलन थे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। और आपको कैसा लगा ये टॉपिक कमेंट में बताइएगा। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।